हेलो फ्रेंड्स, आज हम बच्चों को सिखाएँगे कलर मैचिंग करना। जैसे हमने कुछ सर्कल्स ड्रॉ किए हैं और उनमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स फिल किए हैं। अब बच्चा सेम कलर्स मैच करेगा और उसको रिकॉग्नाइज़ करेगा। जैसे रेड से रेड मैच कर दिया, स्काई ब्लू से स्काई ब्लू मैच कर दिया, ग्रीन से ग्रीन मैच कर दिया। ऐसे ही हमने शेप्स मैचिंग की हैं बच्चे को शेप समझाने के लिए। Circle, triangle, square, diamond, star and smileys. इसमें बेबी जैसे मैचिंग करेगा अपना देख के कि ये सर्कल से सर्कल मैच कर दिया उसने, ट्रायंगल से ट्रायंगल मैच किया है, स्क्वायर से स्क्वायर मैच कर दिया। ऐसे उसको शेप समझ आने लगेंगी। हम बच्चों को फ्रूट्स और वेजिटेबल्स तो समझाते ही हैं, अब उनसे ये देखना है कि उनको कितना हमारा जो समझाते हैं वो समझ आता है। तो हमने फ्रूट्स की पिक्चर्स कुछ ड्रॉ की हैं, पेस्ट भी कर सकते हैं, ड्रॉ भी कर सकते हैं। और बच्चों को बोलना है कि जो फ्रूट्स हैं उनको फ्रूट से मैच करेंगे और जहाँ वेजिटेबल्स लिखा है उनको वेजिटेबल्स से मैच करना है। जैसे ये फ्रूट्स एप्पल, बनाना और वेजीज़ हैं कैप्सिकम, ब्रिंजल, कैरेट, फ्रूट्स में मैंगो। ऐसे वो रिकॉग्नाइज़ करेंगे और चेक करेंगे कि फ्रूट्स में कौन से फ्रूट्स मैच करने हैं और वेजीज़ में कौन सी वेजीज़ मैच होंगी। ये हैं सर्कल दी स्मॉल वन। इनमें से छोटा कौन सा है बच्चे को वो देखना है और उसको सर्कल करना है। जैसे ये पर्पल फ्लावर छोटा है तो वो सर्कल करेगा, बिग वन को सर्कल नहीं करना। जैसे यहाँ ऑरेंज फ्लावर छोटा है, ये सिल्वर फ्लावर छोटा है, ऐसे वो स्मॉल को देखेगा और उस पर सर्कल करेगा। This is a opposite words, normal opposite words जो हम घर में यूज़ करते हैं। Tall, short, day, night, girl, boy. ये भी अपोजिट वर्ड्स हैं। थिन का opposite fat, down, up, in, out, small और बिग। तो ऐसे बच्चा मैचिंग करना सीखेगा। ये है वेदर मैचिंग। जैसे रेनी के साथ रेनी, समर के साथ समर एंड विंटर के साथ विंटर। समर में क्या होता है, सूरज बहुत ब्राइट करता है, रेनी में बारिश होती है और विंटर में स्नोमैन बनता है।
ये है matching upper case and lower case. बच्चों को जैसे अपर केस पता होते हैं और उसको हम बाद में लोअर केस समझाते हैं तो हम उनको ऐसे मैचिंग करना दे सकते हैं। अगर जिन बच्चों को अपर केस ही आते हैं और लोअर केस नहीं पता तो वो अपर केस को ही दोबारा एक साइड पर अपोजिट डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में बना के उनको दे सकते हैं, जिससे वो अपर केस की मैचिंग करना सीख जाएंगे। ये है जैसे अपर एंड लोअर केस जिन बच्चों को आते हैं उनके लिए, जैसे A small A, B small B, ऐसे वो मैचिंग करना सीख जाएगा। ये है match upper case with lower case kids confuse with, जिसमें बच्चे कंफ्यूज रहते हैं D, P, Q and B, इनमें ऑलमोस्ट बच्चे कंफ्यूज रहते हैं स्मॉल लेटर्स में। तो फिर हम बच्चों को दे सकते हैं ये मैचिंग करने के लिए, जिससे पता चल जाएगा कि उनको कंफ्यूजन है या नहीं। ये है find alphabets and colour the circle, B, D, P, Q, जो सेम अल्फ़ाबेट्स बनते हैं और बच्चे को कंफ्यूज करते हैं वही अल्फ़ाबेट्स हैं। हमने बी में रेड कलर फिल किया है, डी में ग्रीन, पी में ब्लू एंड क्यू में येलो। अब बच्चे को इसमें से पी कलर
माँ मैं करूँगा करूँगा।
बी वाला है, अब बी ढूंढना है तो बी में बच्चा ढूंढेगा और उसमें रेड कलर फिल करेगा। जहाँ भी बी है उनमें वो रेड कलर फिल करता जाएगा। उसके बाद फिर वो डी देखेगा, डी जहाँ पे भी डी आएंगे उसको वो ग्रीन कलर से फिल करेगा। सर्कल दी अल्फ़ाबेट्स, जैसे ये ए है, बच्चे को ये देखना है कि यहाँ पे कितने ए हैं, उनको सर्कल करना है सेम अल्फ़ाबेट्स को। पी, यहाँ पी ढूंढेगा, बी पी बी क्यू, तो पी पे सर्कल करेगा। ए क्या small A, E A O C, ऐसे उसको सर्कल करना है सेम अल्फ़ाबेट्स पे। ये है मैच अल्फ़ाबेट विद पिक्चर, बच्चे को पिक्चर देखनी है और अल्फ़ाबेट पहचानना है। जैसे ये है डी ड डॉल, ए ए एप्पल, बी ब बॉल, सी क कैट, डी ड डॉल, ई ए एलिफेंट, तो डी ड डॉल। जे ज जेलीफिश, के क kite, L lamp, M monkey, J ज जेलीफिश, तो जे ज जेलीफिश, वैसे वो उससे मैच करेगा।